Hello everyone, welcome back to another video of HP TET series. HP TET नवंबर 2024 के लिए इस वीडियो में हम सोशल स्टडीज़ के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। इसमें जनरल अवेयरनेस के, HP GK के भी क्वेश्चन इंक्लूड होंगे। फुल प्लेलिस्ट का लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा और फर्स्ट कमेंट में भी मिल जाएगा। तो प्रीवियस वीडियोस अगर आपने नहीं देखी है HP TET series की तो उनको भी आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो। स्टार्ट करते हैं आज का सेशन पहले क्वेश्चन से। आसियान की स्थापना किस वर्ष हुई थी? In which year ASEAN was established? ASEAN की स्थापना हुई थी 8 अगस्त उन्नीस सौ सतासठ को। ऑप्शन डी करेक्ट होगा, 8 अगस्त उन्नीस सौ सतासठ को इन बैंकॉक। बैंकॉक थाईलैंड में आसियान की स्थापना हुई थी। आसियान की फुल फॉर्म है the association of South East Asian Nations. इसके 5 फाउंडिंग मेंबर्स थे, Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore and Thailand. ये 5 फाउंडिंग मेंबर्स थे आसियान के। At present ASEAN has 10 members, Brunei, Colombia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore and Thailand और लास्ट में वियतनाम। ये 10 कंट्रीज है आसियान में। ओके, अगला क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलिया में टेस्ट शतक बनाने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी? Who became the first Indian women cricketer to score test century in Australia? Smriti Mandhana became the first Indian women cricketer to score test century in Australia. Smriti Mandhana, option D correct होगा। अगला क्वेश्चन है, कानू सान्याल किस आंदोलन से संबंधित है? Kanu Sanyal is related to Naxalism movement. Okay, नक्सलवाद से संबंधित है कानू सान्याल। ऑप्शन ए करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में गुजरात के मुख्यमंत्री कौन है? वर्तमान में गुजरात के सीएम हैं, मुख्यमंत्री हैं भूपेंद्र पटेल। ऑप्शन ए करेक्ट होगा, भूपेंद्र पटेल। अगला क्वेश्चन है, भारतीय जनसंघ के संस्थापक कौन थे? Who was the founder of the Bharatiya Jansangh? ये क्वेश्चन हमने कल भी डिस्कस किया था। Doctor Shyama Prasad Mukherjee was the founder of Bharatiya Jansangh. Option C correct होगा। प्रीवियस वीडियो में हमने डिटेल में डिस्कस किया है ये, तो यहाँ से आप प्रीवियस वीडियो देख सकते हो। अगला क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना किस वर्ष हुई? In which year was the National Human Right Commission established in India? देखिए, National Human Right Commission of India NHRC establish हुआ था 1993 को, twelfth of October, twelfth of October 1993। Option A correct होगा। देखिए, नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन एक ऑटोनोमस पब्लिक बॉडी है अगला क्वेश्चन है, नानावती आयोग संबंधित है। Nanavati commission is concerned with, Nanavati commission संबंधित है सिख, एंटी सिख राइट से। ऑप्शन ए करेक्ट होगा, सिख विरोधी दंगों से संबंधित है नानावती कमीशन, नानावती आयोग। एंटी सिख राइट्स 1984 में हुए थे इंदिरा गांधी की असैसिनेशन के बाद, इंदिरा गांधी की मृत्यु के बाद जब उन्हें गोली मार दी गई थी, उसके बाद सिख विरोधी दंगे देखने को मिले थे भारत में। इन दंगों के होने के बाद नानावती आयोग की स्थापना की गई थी to investigate specific incidents of communal violence. ये इस आयोग की फॉर्मेशन की गई थी सन 2000, सन 2000 में। उस समय प्राइम मिनिस्टर थे पंडित, सॉरी ये प्राइम मिनिस्टर अटल बिहारी वाजपेयी। और ये जो जी जी नानावती हैं ये रिटायर्ड जज थे सुप्रीम कोर्ट के। इस कमीशन ने अपनी रिपोर्ट सबमिट की 2005 में। इसके अलावा 2002 के गुजरात राइट्स की इंक्वायरी के लिए भी नानावती आयोग ने काफ़ी मदद की थी। अगला क्वेश्चन है, कांगड़ा जिला कब बना था? When was Kangra district formed? देखिए हमने प्रीवियस वीडियोस में जब हमने HP GK भी डिस्कस किया, हमने जो हिमाचल के जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनकी फॉर्मेशन कब हुई थी, कैसे हुई थी, ये डिटेल में डिस्कस किया हुआ है। कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट की फॉर्मेशन हुई थी फर्स्ट सितंबर 1972 को, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। 1972 को डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा एक अलग डिस्ट्रिक्ट बना था, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में प्रथम नेता, प्रथम सेना प्रमुख कौन थे? Who was the first army chief from Himachal Pradesh? First army chief from Himachal Pradesh was General V N Sharma, option D correct होगा। जनरल वी आर वी एन शर्मा जो है ये फर्स्ट आर्मी चीफ थे हिमाचल प्रदेश से ये संबंध रखते हैं। इनका फुल नेम है जनरल विश्वनाथ शर्मा, जिन्हें शॉर्ट में वी एन शर्मा के भी कहा जाता है। ये चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ रहे थे इंडियन आर्मी में 1988 से 1990 तक, 1988 टू 1990 तक रहे। ये चौदहवें fourteenth chief of army staff थे। ओके, चौदहवें। अगला क्वेश्चन है, which is the largest river in terms of volume? निम्नलिखित में से किस नदी का आयात सबसे अधिक है? आयतन होना था यहाँ पे। इन टर्म्स ऑफ वॉल्यूम सबसे ज़्यादा, सबसे लार्जेस्ट रिवर कौन सी है इन टर्म्स ऑफ वॉल्यूम है Chenab river, option A correct होगा, चिनाब रिवर। ऐसे सतलुज रिवर हिमाचल प्रदेश की सबसे लंबी नदी है, लेकिन in terms of volume Chenab सबसे लंबी होगी, तो ऑप्शन ए करेक्ट होगा इसमें चिनाब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल पोलेंड्री नामक किताब का लेखक कौन है? Who is the author of the book Himachal Polandry? The author of the book Himachal Polandry, ये बुक लिखी है डी एन मजुमदार ने, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। डी एन मजुमदार ये राइटर हैं हिमाचल पोलेंड्री पुस्तक के, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। ये ऑप्शन में के एल वैद्य दिए, वैद्य दिए गए हैं, इन्होंने लिखी है बुक पहाड़ी चित्रकला, पहाड़ी चित्रकला।
ये पुस्तक लिखी है के एल वैद्य ने, और के एल वैद्य का पूरा नाम था किशोरी लाल वैद्य। ओके, किशोरी लाल वैद्य ने लिखी है पुस्तक पहाड़ी चित्रकला। अगला क्वेश्चन है, हिमाचल का सबसे लंबा पुल कौन सा है? Which of these is the longest bridge in Himachal? Himachal का सबसे लंबा पुल है यमुना पुल, जो कि है पांवटा साहिब में। ऑप्शन बी करेक्ट होगा, यमुना पुल पांवटा साहिब, हिमाचल का सबसे लंबा पुल। ये जो शीशम ब्रिज दिया है ऑप्शन में, ये स्पीति वैली में है, स्पीति वैली में, लाहौल स्पीति के। ये one of the highest suspension bridge है एशिया का। ओके, अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस जिले में अदरक का सर्वाधिक उत्पादन होता है? Which among the following district is the largest producer of ginger? District Sirmaur में सबसे अधिक अदरक का उत्पादन होता है, जिंजर प्रोड्यूसर है सबसे ज़्यादा हिमाचल प्रदेश का सिरमौर जिला में। ऑप्शन सी करेक्ट होगा। और यहाँ पे शिमला डिस्ट्रिक्ट भी दिया है, शिमला डिस्ट्रिक्ट लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है एप्पल का, सेब का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर, प्रोड्यूसर डिस्ट्रिक्ट है शिमला। शिमला के रोहड़ू, कोटखाई, रामपुर, जुब्बल और नारकंडा में सेब का जो है काफ़ी उत्पादन होता है। अगला क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश के किस जिले की साक्षरता दर सबसे कम है? Which district has the lowest literacy rate in Himachal Pradesh as per 2011 census? 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश की लिटरेसी रेट किस डिस्ट्रिक्ट में सबसे कम है? यह है डिस्ट्रिक्ट चंबा। डिस्ट्रिक्ट चंबा में लिटरेसी रेट सबसे ज़्यादा कम है, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। Census 2011 literacy rate twelfth rank, सबसे कम लिटरेसी रेट डिस्ट्रिक्ट चंबा का। 2011 की जनगणना के अनुसार लिटरेसी रेट है 72.2%, 72.2% लिटरेसी रेट है डिस्ट्रिक्ट चंबा का, जो कि सबसे कम है सभी जिलों के कंपैरिजन में। सबसे ज़्यादा है हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट का 88.2%, सबसे ज़्यादा हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट का है। हमीरपुर के बाद आता है दूसरे नंबर पर डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर, दूसरे नंबर पर आता है ऊना, तीसरे पे आता है कांगड़ा एंड फोर्थ पे आता है डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर लिटरेसी रेट में। ओके, लाहौल स्पीति का इलेवेंथ रैंक है, डिस्ट्रिक्ट ऊना का सेकंड रैंक, कांगड़ा का थर्ड, चंबा का ट्वेल्थ रैंक। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में हिमाचल प्रदेश के मुख्य सचिव कौन है? Who is at present chief secretary of Himachal Pradesh? The chief secretary of Himachal Pradesh at present is Prabodh Saxena, जो कि ऑप्शन में नहीं है, तो नन ऑफ this इसका करेक्ट आंसर होगा। कौन है? प्रबोध सक्सेना। प्रबोध सक्सेना मुख्य सचिव हैं हिमाचल प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है, which is the first comedy serial of Himachal Pradesh? Himachal Pradesh का प्रथम कॉमेडी सीरियल कौन सा है? हिमाचल प्रदेश का प्रथम कॉमेडी सीरियल है प्रिंस का पिटारा। ऑप्शन ए करेक्ट होगा, प्रिंस का पिटारा।
अगला क्वेश्चन है, पहाड़ी चित्रकला नामक किताब के लेखक कौन है? Who is the author of the book Pahadi Chitrakala? देखिए ये क्वेश्चन अभी अभी हमने डिस्कस किया और ये ऑप्शन में भी था, लेकिन वहां पे लिखा था के एल वैद्य, और मैंने आपको बताया था कि इनका पूरा नाम किशोरी लाल वैद्य है। यहाँ पे क्वेश्चन आ गया, पहाड़ी चित्रकला पुस्तक लिखी है किशोरी लाल वैद्य ने, जो कि पहले जो क्वेश्चन आया था जिसमें ऑथर का नाम पूछा था वहाँ के एल वैद्य दिया था। के शॉर्ट में भी आपको पता होना चाहिए और फुल नेम भी आपको पता होना चाहिए। तो किशोरी लाल वैद्य ने बुक लिखी है पहाड़ी चित्रकला। ये जो ऑप्शन में टी एस नेगी दिया है, इन्होंने बुक लिखी है scheduled tribe of Himachal Pradesh, S T of Himachal Pradesh, ये पुस्तक लिखी है टी एस नेगी ने। Doctor Y S Parmar, Y S Parmar होना यहाँ पे, इनके द्वारा इनकी दो बुक्स बहुत ही वेरी इंपॉर्टेंट है। एक तो है polyandry in Himalayas, polyandry in Himalayas और दूसरी है Himachal Pradesh its shape and state. ये दो पुस्तकें हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है वाई एस परमार की, polyandry in Himalayas and Himachal Pradesh its shape and state. अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन आर्किटेक्ट ऑफ हिमाचल के नाम से जाना जाता है? Which of the following is known as architect of Himachal Pradesh? Himachal Pradesh का निर्माणकर्ता आर्किटेक्ट ऑफ हिमाचल प्रदेश के नाम से जाने जाते हैं doctor Y S Parmar, Himachal Pradesh के पहले मुख्यमंत्री। ऑप्शन डी करेक्ट होगा, डॉक्टर वाई एस परमार। अगला क्वेश्चन है, कालका शिमला रेलमार्ग यात्रा में निम्नलिखित में से कौन सी सुरंग जो है सबसे लंबी है? Which of the following is the longest railway tunnel in कालका शिमला रेलवे जर्नी? कालका शिमला रेलवे जर्नी में जो सबसे लंबी टनल है वो है Barog tunnel. Option A correct होगा, बरोग टनल। इसकी लेंथ है ग्यारह सौ चौतालीस double one double four metre. So option A correct होगा। कालका शिमला रेलवे को यूनेस्को ने वर्ल्ड हेरिटेज साइट घोषित किया था 2008 में। ओके, 2008 में यूनेस्को ने इसे वर्ल्ड हेरिटेज साइट घोषित किया था। इस रेलवे लाइन की टोटल लेंथ है छियानवे किलोमीटर, जिसमें टोटल 102 टनल्स हैं। ओके, और 800 जो है 800 के करीब इसमें पुल बने हुए हैं, ब्रिजेस। अगला क्वेश्चन है, लेडी ऑफ केलोंग क्या है? लेडी ऑफ केलोंग क्या है? The what is lady of Keylong? Lady of Keylong ना कोई ये बकरी की प्रजाति है, स्पेशल क्रॉप भी नहीं है लाहौल की, ना ही ये सोशल वर्कर का नाम है, ये एक फेमस ग्लेशियर है। ओके, इसका नाम है lady of Keylong. Option D correct होगा। अगला क्वेश्चन है, कौन सा दर्रा वैली ऑफ शेडोज के नाम से प्रसिद्ध है? Which of the following passes is famous as valley of shadows? Valley of shadows के नाम से जाना जाता है पिन पार्वती पास को। ऑप्शन डी करेक्ट होगा, पिन पार्वती पास। पिन पार्वती पास ये डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में है। पिन पार्वती पास की हाइट है 5320 मीटर एबव सी लेवल, ये कुल्लू और स्पीति के बीच में है।
एंड लास्ट क्वेश्चन आज का, चीनी यात्री ह्यून सान ने चंद्रताल झील को क्या कहकर पुकारा है? Lake Chandratal was called by Chinese traveller Hiuen Tsang as. तो इन चाइनीज ट्रैवलर ने कहा था चंद्रताल लेक को लोहित्य सरोवर। ऑप्शन ए करेक्ट होगा, लोहित्य सरोवर। चंद्रताल लेक लाहौल स्पीति में है। Okay, so that's it for today. हमारे साथ जुड़ पाएंगे आप हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स पे, इनका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। Telegram पे आपको इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स और नोटिफिकेशन मिल जाती है। Instagram और Whatsapp चैनल पे आप हमारा ज्वाइन कर सकते हो। आप अपने सुझाव, अपने क्वेश्चन आप हमें डीएम में पूछ सकते हैं। चैनल पे अगर पहली बार आए तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करें। एंड, uh, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। See you soon.